प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज हाथरस में एक युवती के साथ हुए Gang rape case को लेकर उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी से बात की है। पीएम मोदी ने सीएम योगी को निर्देश दिए कि इस मामले में आरोपियों के खिलाफ सख्त कार्यवाही की जाए, किसी तरह की कोई ढील ना बरती जाए। नमस्कार, मैं हिना श्रीवास्तव, आप देख रहे हैं Pragati Media. मुख्यमंत्री योगी ने ट्विटर पे कहा कि प्रधानमंत्री मोदी ने हाथरस की घटना पर बात की है और कहा है कि दोषियों के विरुद्ध कठोरतम कार्यवाही की जाए। योगी जी ने ये भी कहा है कि हाथरस में बालिका के साथ घटित दुर्भाग्यपूर्ण घटना के दोषी कतई नहीं बचेंगे। जांच हेतु विशेष जांच दल का गठन भी किया गया है। यह दल आगामी सात दिन में अपनी रिपोर्ट देगा। मंगलवार रात को ढाई बजे उत्तर प्रदेश पुलिस ने मृतक लड़की का अंतिम संस्कार कर दिया। लड़की के परिजनों का आरोप है कि पुलिस ने उनकी मंजूरी लिए बिना ही जबरन रात को अंतिम संस्कार कर दिया है। आइए जानते हैं पूरा मामला क्या है। हाथरस जिले में बर्बर सामूहिक बलात्कार की शिकार हुई 19 साल की युवती की दिल्ली के Safdarjung अस्पताल में मंगलवार को रात ढाई बजे मौत हो गई। घटना ने लोगों को झकझोर दिया है। हर जगह विरोध प्रदर्शन हो रहे हैं और लोग न्याय की मांग कर रहे हैं। हाथरस की घटना ने सभी को निर्भया कांड की याद दिला दी है। 14 सितंबर को चार लोगों ने इस दलित युवती के साथ दुष्कर्म किया। इस दौरान उसके साथ की गई क्रूरता के कारण पहले उसे अलीगढ़ के अस्पताल में भर्ती कराया गया। वहां हालात में सुधार नहीं होने पर उसे बेहद नाजुक हालत में रीढ़ की हड्डी में चोट, पैरों और हाथों में लकवा और कटी हुई जीभ के साथ दिल्ली के अस्पताल में सोमवार को भर्ती कराया गया। वहीं हाथरस के पुलिस अधीक्षक विक्रांत वीर ने युवती के परिवार के हवाले से बताया कि वह सोमवार की रात भी नहीं कट सकी और तड़के करीब तीन बजे उसकी सांसों की डोर टूट गई। युवती की मौत की खबर मिलते ही Safdarjung अस्पताल के बाहर विजय चौक पर और हाथरस में प्रदर्शन शुरू हो गए। राजनीतिक खेल, फिल्म जगत को लेकर अधिकार कार्यकर्ता और सामान्य लोग भी ट्विटर पर सहित तमाम मंचों पर अपना दुख और गुस्सा जाहिर करने लगे। हाथरस के पुलिस अधीक्षक के अनुसार घटना के चारों आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया गया है और युवती की मौत के बाद उसके खिलाफ दर्ज प्राथमिकी में धारा 302 भी जोड़ी गई है। घटना की जानकारी देते हुए पुलिस अधीक्षक ने बताया था, 14 सितंबर को युवती अपनी मां के साथ खेतों में गई थी और वहां से वो लापता हो गई। बाद में जब वो मिली तो उसके शरीर पर चोट थी और प्रताड़ना के निशान थे।
और उसकी जबान भी कटी हुई थी। अधिकारी ने बताया कि आरोपियों ने उसका गला घोटने का प्रयास किया था और उसी से बचने के क्रम में युवती ने अपनी जीभ काट ली थी। अलीगढ़ के जवाहरलाल नेहरू मेडिकल कॉलेज अस्पताल के प्रवक्ता ने बताया कि उसके दोनों पैरों को लकवा हो गया है और हाथों में आंशिक रूप से लकवा था। धन्यवाद। खबरों में बने रहने के लिए Pragati Media को लाइक करें, सब्सक्राइब करें।